Hello everyone, welcome to Arpitas DIY। तो आज आप देख ही रहे हो कि मोल्डेड clay से कुछ बनने वाला है और आपने तो थंबनेल से देख ही लिया है। clay को मैंने मिक्स कर लिया और अब बड़ी है मेरा मेज़रमेंट करना। तो ये वाला डिब्बा मुझे आसानी से मिल गया जो कि मेरा हाथ का साइज़ का ही है। तो आप उसी के हिसाब से साइज़ मेज़रमेंट कर सकते हो, नहीं तो आप नॉर्मल तरीके से भी कर सकते हो। इसके बाद आपको अप्लाई करना है ग्लू और इसके लिए मैं लूँगी नॉर्मल फेविकॉल। आप फैब्रिक ग्लू भी ले सकते हैं। तो इसको कुछ देर के लिए सुखाना चाहिए। और एक Bangle आज का जो डिज़ाइन है वो बनने में एक मोल्डेड clay लग जाएगा, मतलब एक मोल्डेड clay का पैकेट। और आपको तो पता ही है कि उसमें दो कंपोनेंट होता है, लेकिन मेरा ना थोड़ा सा बच गया भी है, तो वो आपको देर में पता चल जाएगा। और फर्स्ट आपको वो छोड़ के आपको कुछ डोरी जैसा बनाना है। देख ही रहे हो कि मैं हाथ के हिसाब से ही कर रही हूँ, इसे मुझे थोड़ा सा इजी लगता है। थोड़ा सा पेटल्स के लिए कुछ ऐसा करना है, उसके बाद लीव्स के लिए भी आपको शेप देना है। अब छोटा छोटा करना, ये थोड़ा बड़ा हो गया, लेकिन मैं लास्ट पार्ट में आपको दिखाऊंगी कि मैं कैसे इसको और भी छोटा कर दिया। इससे काम थोड़ा सा इजी हो जाता है। जो लोग मेरे चैनल में नए हों, मैं उसको बोलना चाहती हूँ कि ये मैं 365 डेज़ का एक art and DIY challenge ले लिया, जिधर मैं हर एक दिन एक नए क्राफ्ट बनाऊंगी और आपके साथ शेयर भी करूंगी। ज़रूरी नहीं है कि एक दिन में ही पूरा का पूरा प्रोसेस मैं ख़त्म करूँ, क्योंकि आपको तो पता ही है कुछ कुछ आर्ट का चीज़ें होता है जो सुखाने में ज़्यादा टाइम लगता है, कुछ कुछ होता है कि तुरंत सूख जाता है। तो उसी के हिसाब से मैं कुछ कुछ चीज़ें बनाऊंगी और आपके साथ हर एक दिन कुछ ना कुछ वीडियो तो आपको मिल ही जाएगा। और मैं कोशिश करूँगी कि नया नया चीज़ें आपके पास लेकर आऊँ। एक्चुअली ये वाला जो आर्ट आप देख रहे हो ना, ये मैं दुर्गा पूजा के टाइम बना था मेरे लिए। आ, मैंने उसके साथ स्टाइल भी किया। और आप लोग जो अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो, लेकिन हर एक दिन कुछ ना कुछ कमेंट कर रही हो, मैं आपको रिक्वेस्ट करूँगी कि प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना। और जो लोग नए हो उसको मैं बोलूँगी कि आप पूरा वीडियो देखो और दो चार वीडियो चाहो तो देखो, उसके बाद आपको अच्छा लगे तो चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर देना।
और जो लोग ऑलरेडी सब्सक्राइब कर दिए हो, मैं उसको बहुत बढ़िया सा एक thank you बोलना चाहती हूँ, क्योंकि आप कुछ दिन ही मैं वीडियो बना रही हूँ और आप लोग मुझे इतना ज़्यादा सपोर्ट कर रही हो, इसके लिए thank you so very much. क्योंकि मुझे लगता है अब फाइनली समय आ गया कि मेरा चैनल भी ग्रो करे। आपको तो ऑलरेडी पता ही होगा शायद कि मेरा पिछले एक चैनल था जो कि डिलीट हो गया था। थोड़ा सा गलती था, लेकिन मुझे उसके बारे में कुछ भी नहीं पता था। तुरंत अचानक मेरा चैनल एक दिन गिर चुका था और मैं पूरा का पूरा टूट गए थे। तो मैं इसीलिए मैं आपको बोल रही हूँ कि प्लीज़ मेरा सपोर्ट कीजिए, आपसे कोई नहीं आता जाता। आ, कुछ नहीं, बस एक कमेंट, एक लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए। और आपको थोड़ा सा भी अच्छा लगे तो किसी एक के साथ शेयर कर देना। तो चलो बातों बातों में मेरा प्रोसेस भी कंप्लीट होने ही वाला है। ये जो मैं फ्लावर वाला चीज़ कर रही हूँ ना, ये चीज़ें आपको टाइम लेकर करना है, क्योंकि पेटल्स जो होता है ना वो तो फ्लैट नहीं बन सकता, तो आप उसके हिसाब से ही एक के ऊपर एक रख के करना। और ऐसे मैं छोटा कर रही हूँ पेटल्स, थोड़ा बड़ा हो गया था पहले। और बात ये है कि मैं clay आर्ट बहुत दिन बाद कर रही हूँ, बहुत दिन हो चुके हैं कि मैंने कोई भी clay का वर्क नहीं किया है। और ये तो पूरा का पूरा प्रैक्टिस के ऊपर ही होता है। clay मिक्स करना बहुत ही एक ट्रिकी काम होता है और ये प्लेस करना भी बहुत ही एक ट्रिकी वाला पार्ट होता है। और ये वाला जो आइडिया है ना, मुझे फेसबुक से मिला। फेसबुक में एक हाँ, पेज बोलो या ग्रुप बोलो अवेलेबल है, जिसका नाम है मोस्नेहा हैंडीक्राफ्ट्स। मैं टोटली उनसे ही इंस्पायर्ड होके मैं ये बनाया, थोड़ा सा अलग बनाया क्योंकि मैं नहीं चाहती थी कि पूरा का पूरा कॉपी कर दूँ। तो thanks to her also for this, because उनको देख के मुझे इतना ज़्यादा पसंद आया, तो मैंने सोचा कि मेरे लिए मैं एक बनाऊंगी।
तो प्रोसेस ऑलमोस्ट ख़त्म होने ही वाला है, लेकिन क्या है ना कि आपको ये वाला काम करने में बहुत ही ज़्यादा पेशेंस रखना पड़ेगा, क्योंकि छोटा मोटा चीज़ भी इधर उधर हो जाए तो आपका आर्ट पूरा का पूरा बिगड़ सकता है और जो फाइनल लुक है ना, जो फिनिशिंग है वो अच्छा नहीं आएगा। तो आप जल्दबाजी में ये कभी नहीं ट्राई करना। और आपने कभी ट्राई किया भी है ना, मेरा फेसबुक प्रोफाइल में आप सेंड कर दो।
मुझे बहुत अच्छा लगता है जब आप लोग मुझसे ही इंस्पायर्ड होकर कुछ बनाते हो और मुझे सेंड भी करते हो। Actually I am totally grateful to all of you, because आपको पता ही है कि आप लोग इतना ज़्यादा सपोर्ट नहीं करोगे तो मेरा चैनल कभी ग्रो नहीं करेगा। तो आप लोग इतना ज़्यादा सपोर्ट कर रही हो, इतना ज़्यादा सब्सक्राइबर मुझे बढ़ गया है इस कुछ दिनों में ही, तो thank you so very much again. और आप लोग ये वाला ट्राई करने जा रही हो तो और एक बात दिमाग में रखना कि पूरा प्रोसेस एक साथ मत करना, मतलब पूरा clay एक साथ मिक्स मत करना, आपको नीड के हिसाब से ही करना, उससे ज़्यादा अच्छा बनता है। क्योंकि थोड़ा सा ड्राई हो जाए ना तब भी आर्ट आपका बिगड़ सकता है। तो थोड़ा मेरा बच गया था, वो मैं कुछ नहीं कर पाया क्योंकि वो ड्राई हो चुका था। तो उसको ऐसे सूखने के लिए रखा क्योंकि ये वाला प्रोसेस होने में बहुत ज़्यादा टाइम लगता है, ट्वेंटी फोर आवर्स या फिर फोर्टी एट आवर्स भी लग सकता है। तो टाइम देकर ही करना। Almost dry after three to four hours, लेकिन मैं और एक दिन रखा कलर करने के पहले ही। उसके बाद पूरा ड्राई हो जाए तो उसके बाद ही कलर करने के लिए आप बैठो। आप चाहो तो थोड़ी देर के लिए धूप में भी रख सकते हो, उससे और भी ज़्यादा अच्छा हो जाता है। और ये जब मैं बनाया उस टाइम वेदर थोड़ा सा मौसम का वेदर था, इसलिए मुझे टाइम बहुत ज़्यादा लगा, तो इसलिए मैं हेयर ड्रायर भी अप्लाई किया इसके ऊपर। तो अब बढ़िए कलर करना, तीन चार लेयर कलर किया। इससे क्या होता है, आपको जो एग्जैक्ट कलर चाहिए वो आपको मिल जाता है। तो ज़रूर नहीं कि तीन चार बार करो, लेकिन एटलीस्ट टू टाइम्स तो करना ही करना है। लेकिन आप अंदर से दिख सकते हो कि कलर थोड़ा लाइट है और ऊपर से देखो तो तीन चार लेयर होने के बाद कलर बहुत ही डीप हो गया है। तो कलर तो आप आपके हिसाब से ही करो। फिर भी एक बात दिमाग में रखो कि जब कलर कर रही हो ना, एक के कलर और एक चीज़ों के ऊपर ना जाए, इससे क्लैरिटी ज़्यादा मिलती है। टाइम देकर बनाना चाहिए आपको। आप लोग अभी तक वीडियो देख रही हो तो एक बात बताओ कि आपको ये वाला डिज़ाइन कैसा लग रहा है, आप एक बार कमेंट करो। और आप क्या चाहते हो कि मैं और भी ज़्यादा
clay वर्क की चीज़ें आपके साथ शेयर करूँ? आप जो बताओगे मैं वो ही करूँगी, आप बताओ।
और जो लोग अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हों तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दो।
आपको क्या ही जाएगा, आप बस
सब्सक्राइब कर दो कि मुझे भी थोड़ा मोटिवेशन मिल जाए नेक्स्ट टाइम और भी ज़्यादा क्राफ्ट्स आपके साथ लेकर आऊँ। तो उसके बाद वार्निश अप्लाई कर दिया तीन चार लेयर, उसके बाद धूप में सुखाया, आ गया है फाइनल रिवील का। देखो कैसा लग रहा है। और हाँ, लास्ट पार्ट में आपको वार्निश अप्लाई करना है तीन चार लेयर। ओके, तो देखो फाइनल रिवील कैसा लग रहा है। आप क्या इसे ट्राई करोगे? फाइनली टाइम आ गया है लास्ट बार के लिए आपको रिक्वेस्ट करना है। अभी तक वीडियो देख रही हो और अच्छा लगे तो चैनल सब्सक्राइब कर देना। Bye, see you soon my next video.